तो यह वीडियो में आज मेरी फ्रेंड मेरी ग्रोजेस्ट फ्रेंड मेरी फैमिली मेरी सिस्टर तिविया के लिए बना रही हूँ तिविया भटनाकर के लिए मेरी गोलुम गोलु से, क्योटी से, शी लेफ्ट अस, शी लेफ्ट मी, अभी तो बस उसने स्टार्ट किया था कि अपनी तरीके से वो जिंदेगी जीएगी, इंडिपेंडेंडेंटली, किसी के ट्रैप में नहीं आएगी, खुद को संभालेगी, खुद को स्ट्रॉंग रखनेंगी, और यूज शी, अइपसलियो, और पुद की बना है, शी लेफ्ट, गोज सबुकर्णीयो, उसकी सफरींग देखना ही पाये, इतने सालों में, पिछले, नौ दस सालों में, आज झाण मैंने कभी नहीं देखा कि तिग्या नहीं किसी के लिए कुछ गलत किया कि किसी को दुख भी पहुचाया है बस लोगोंने से उसको ही दुख पहुचाया है उसी का ही इस्तेमाल के आया है इस्पेशली रिलिशन्शिप्स यह हर एक लड़की गलती करती है एक रिलिशन्शिप्स से गंदे से धोका खाने के बाद कहीं से भी थोड़ा भी कोई सहरा दे देता है वो लड़की बिना सोचे समझे उसे अपना सहरा मान लेती है बिना उसका बैक्ग्राउंड जाने बिना कुछ जाने और दिविया तो मासूम थी एक तम भूली थी उस पागल को तो मैं समझाते थी मतलब अगर मैं इससे समझाती होंगी तो आप समझ सकते हो कि वो किस तरीकी की थी मैं खूद इतनी एमोशनल हूँ तो वो मेरा मेरा हजार होना थी आज यह वीडियो में बना रही हूँ बहुत जरूरी है यह बनाना इस्पेशली उस इंसान के लिए जिसके वज़े से मेरी दिविया ने इतना सफर किया कि आज दिविया के साथ जो भी हुआ दिविया हमारे बीच में नहीं है इस बिकॉस अफ कोविड बर जो मेंटल स्ट्रेस जो फीजिकल अब्यूस उसके साथ हुआ है कोई भी इंसान अगर उस फेस से गुज़रता तो चोटी सी चोटी सी एक बिमारी कि इसे भी लड़ने की उस इंसान के पास ताकत नहीं होती है तो फिल भी कोविड था बहुत ही शराफत से बहुत ही शानती से मैं आप सबको यह चीज़ बता रही हूं इस दिन तुने क्या पोस्ट किया था कि उसकी मा और भाई तेरे रिलेशन्शिप्स के अगेंस्ट थे और वो नहीं चाहते थे तेरी शादी होए और तेरे नाम पे वो पब्लिसिटी ले रहे तेरी उकाद किया है क्या उकाद है तेरी तू कौन है तू यहां पे जो चार प जो गीने चुने आर्टिस्ट को भी जानता है ना वो दिव्या के बदौलत भीग मांगे तू हिमाचल से दिव्या के साथ यहां रहने आया था और जो तेरे अगेंस्ट में सिर्फ उसकी फामिली नहीं मैं भी खड़ी थी इसलिए वो चार साल मेरी दिव्या से बात नहीं ह मता था कि तू ऐसा ही निकलेगा पर दिव्या तेरे प्यार में इतनी अंधी हो गई थी इतनी अंधी हो गई थी तूमें तेरे बातों में इतना फसा लिया था कि उसको आगे पीछे कुछ दिख नहीं रहा था इसलिए ना अपनी माबाप की सुनी ना भाई की सुनी ना मेर अब तु ले पबली सिटी मेरे से तुझे मैंने कहा था ना तेरा काला चिट्टा खोलके रख दूंगी में और अब देख यह शुरुआथ है तुझे मैंने उपर से नीचे तक एक्सपोज नहीं किया ना तो फिर तू बता मुझे तो तेरे अगेंस जो हम लोग खड़े थे वो इसके लिए गगन गब्रू क्योंकि तू मॉलेस्टेशन एक केस में शिमला में तेरे उपर केस चल रहा था और जिसकी सजा छे महीने जेल में रहे के तू लास्ट एर भुग टॉर्चर किया है मेंटेल टॉर्चर जिसके विल से वह इतनी स्ट्रेस में आगी इतनी बिमार पढ़ गई उसको डाइबटेस हो गया हर एक चीज तेरे वजी से हुआ है जो तुमने उसको टॉर्चर किया है तुझे क्या लगा कि दिव्या चली गई तो तू अभी आयाश है और कल बिव्या के जगर पे तुम लोग हो जाओ तो अपने आपको बचा लो और इसको पर एक एंसी करके डाल दो क्योंकि यह ऐसा ही है और पता नहीं अगर इसको इसको अगर हमने अभी नहीं रोका और आगे जाके किस-किस लड़कियों की जिंदेगी यह बरबाद करे अब तो और इसको आदमी के साथ जुड़े हुए हैं प्लीज इसका बैक्गराउंड चेक कीजिए हिमाजल शिंगला पुली स्टेशन में जहां से भी यह है वहां का पुली स्टेशन वहां के जेल का पता कीजिए इसका अच्छे से इन फार्क इसका ओशिवारा पुली ऑफिक सब्यार के रखाया है करवा चौप के दीन आया था उसके साथ और एक तो शाधी के बाद से ही वह दिव्या को रोज मार रहा है उसकी जुल्री भी चुरा के ले गया है ऩाइक चीज इस आदमी ने जो दिव्या के साथ किया है वी प्रूफ मैं आप सब के सामने एक करके मैं एक्सपोस करूंगी बट उससे पहले तू सुन ले कगनगब्रू तेरी जिंदेगी अब जेल में ही सड़ेगी यह तू आज समझ ले तुने जो किया है ना दिव्या के साथ उसका हिसाब तो भगवान ही तेरा आप करेगा दिव्या तो आप बहुत अच्छे जगे प हम से छीना है ना तू देख जिंदेगी भर तू और तेरी मा जेल में ही सड़ेंगे तू देख गदन गब्रू तू देख लीगल काउंसिलिंग करेगा तू क्या लीगल काउंसिल लिखके रखा है तो अपने प्रोफाइल पे लीगल काउंसिलिंग या जेल में जाके करेग तू देख अभी तेरी publicity मैं करवाती हूँ तू देख